तुझे भी हेट्स चाहिए और तेरे भाई को भी हेट्स चाहिए अब किसका हेट गिरेगा किसे पता हेट्स गिरेगा या तो टेल्स गिरेगा टेल्स नहीं गिरा तो हेट्स जरूर गिरेगा अरे, heads गिरा, चलिये, मैं तुम्हारे पैर पड़ता हूं, चलिये, सुनो रहे, ये कह रहा है, मैं पैर पड़ता हूं, हर एक धन्दे में कोई नो कोई प्रॉब्लम्स जरूर है, कई प्रॉब्लम्स है, है ना, और इन में से सबसे बड़ी प्रॉब्लम तू है, लड़के लोग बोलते हैं, भाई, इसे प्रॉब्लम है, इसके भाई को प्रॉब्लम है, आपकी जान जा सकती है, और मुझे मारने के के लिए ट्राइ करते करते थक चुके हो अब तक देरे और मेरे बीच में जो प्राब्लम थी वो थी प्रापर्टी यह सब बिजनस प्राब्लम है पर जब मैं तेरे भाई को मारूंगा तो यह परसल प्राब्लम बन जाएगी और फिर तुमुझे मारने आएगा क्यों आएगा वर्णा तो क्या कर लेगा अपने तट्टूं के साथ मिलकर मुझे मारेगा एः तेरे और बाई में 1.5 किलोमेटर का फर्क है और तेरे भाई और जाकु की बीच में 1.5 इंच का फर्क है जानता यह लोग आधी एकर जमीन के लिए अग दूस्तर को काट देते हैं पर यह त तेरे भाई को मारने के बाद तेरा खून खौ लेगा और फिर तू मुझे मारने आएगा अच्छा आफर है यूज कर ले क्योंकि दोस्त की बजा है दुश्मन अच्छा होता है और तू मेरा बेस्ट दुश्मन है रे तू भी खेलता रहे मैं भी खेलता हूं बाई बाई कहा हो तू मैं चल्दी आओ बाई डर लगरा मुझे बाई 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 खतम कर दे उसे बाई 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 यह कादी मेरी तरह बन रहा बाई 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 जाकर उससे बोल दे लड़की तुझे पसंद नहीं करती है यहां रुखने का कोई फाइदा नहीं उसे समझा दे जा भाई आप जैसा सोच रहे हो वैसा वो लड़का नहीं है भाई परिशान करने नहीं आया और नहीं परिशान होने के मोड में हो उसे बाहर आने के लिए बोल उसके बस शकल देखनी है मुझे बाई साब, वो मेरी बात नहीं मान रहा, बोल रहा है शीवा को देखकर ही जाएगा यहाँ कोई फर्जडे फर्शो चल रहा है जो देखने की जिद कर रही है अगर इसने शीवा को नहीं देखा, तो हनुमान की तरह लंका जला देगा चेक ये लो बेटी, थाइंकिय वान जाएगा देखो अगर बाहर इतने पंगे चल रहा है और अंदर ये चेस खेल रहा है जीद गई भाई जीद गया पापा आपने बात की बात की उससे पर वो नहीं जा रहा है तुझे देखने के बाद ही जाएगा मैं मिल लेता हूं पापा भाया उसे देखना जरूरी नहीं है मैंने कहा ना पसंद नहीं हो चुपकर तो इस प्रॉब्लम का ये कोई समाधान बाया और शादी रोक दी उसकी अरे अगर इसके घर में ऐसा कुछ होता या शादी रुखती तो इससे पता चलता कि बेटा हां पापा तंभल कर बात करना हां ठीक है आ गया इससे जुबान लड़ाएंगे तो अपना ही नुकसान होगा कैसे हो इससे अच्छा चुपी रह मामा काव्या के शादी है सुना था हो रही है क्या अच्छा वो किसे से प्यार करती है यह सच है मामा जिन्दगी एक बोट की तरह है उसे जो चला सकता है बोट उसे के पास रहनी चाहिए समझे मुझे चिढ़ाना छोड़ दे तुससे मिलने के लिए तिरे जीजा आया है उ जो कहना है वही से बोल सुन सकता हूं सुन सकता हूं ओ मामा पंच मैं एकदम सौफ्टली बात करूंगा जा तुझे बस देखना चाहता था जा डेविड सर मैं आपसे थोड़ा बात करना चाहता हूं गाओं में आपके बारे में पूछ ताच की सुचा बात करके कुछ फाइदा नहीं है इसलिए लड़की को उठा लिया कुछ गलती हो गई हो तो सौरी मैं कौन हूँ तुझे चाहूँ तो अभी इसी वक्त बता सकता हूँ लेकिन वक्त सही नहीं है पर एक दिन तुझे मेरे बारे में अंदाजा हो जाएगा फिलाल तुझा हीरो सर कौन आप हो अपनी मंगेतर का बलिदान दे रहे हो तो आप हीरो ही होगे न उसे तो मार देना चाहिए था जाने क्यों दिया जंगल में शेर को देखकर सांसे धंगई दे ली और घर में आके बिल्ली को मारने की बात करता है बिल्ली आईए इसे मारना कोई बड़ी बात नहीं समय आने पर देख लेंगे शीवा तुने मेरे साथ ऐसा क्यों किया माला दिदी माला दिदी मैंने शेलवा से बात की है दिदी उससे ना मैंने सॉरी बोलती है दिदी सॉरी बोलती है उस दिन वह बात करने के हालत में नहीं था अब तक सुधरा नहीं होस्टिल जाकर क्या होगा इसका है चुटे वहां कुछ भी नहीं तू आजा आजा कुछ भी नहीं उसे बोला कि मैं गया था चल पूरा पी जाए रग दे यहां चलो अब सोजा चल तू भी सोजा पता नहीं कितने साल माला को सोचके बढ़ बढ़ाता रहेगा सुबह उठके पहले मंदिर जाएंगे तमेव माताचा पिता तमेव तमेव बंदुष्य सका तमेव तमेव विद्या तर्वडं तमेव सर्वं मं देव देव मूकम करोती वाचालं पंगू लंग्यते गिरीम यतिकृपातम हम वंदे परमानन्द मादवं आज वो एक बहुत बड़ा क्रिमिनल लॉयर है और एक समय में वो खुद बहुत बड़ा क्रिमिनल था वो जिस लड़की से प्यार करता था हम सब दोस्तों ने मिलकर उससे उसकी शादी करा दी उसके बाद से वो फैमली वाला आदमी बन गया है पर ये बता तू सब की शादी करवाता फिरता है खुद क्यों नहीं किसी लड़की से प्यार कर लेता है प्यार तो तू करी रहा है पर मुंबई की किसी सुन्दर किसी सेट की लड़की से ही शादी करना सेट की लड़की? सेट की लड़की अपने को जमेगे नहीं पपा क्यो? अपने गाउं की लड़की है न एक दम लड़ू जैसी क्या लड़ू लड़ू हमारे जमाने की सभी लड़ू और भी आज के जमाने में बूंदी हो गई है क्या कहा दरसल मैं ये बोलना चाहता हूँ कि अगर तु मुंबई से लड़की लेकर आएगा तो तेरी मा उस लड़की को जेल सकती है पर गाउं की लड़कीयों को नतर तरीका आता है ना बात चीताती है आज की डेट में गाउं की ओरते जो गालियां देती है ना वो तुम्हारी मा की क्रेटिविटी है मिस्टर रतनम आपको ज्यादा नहीं बोल रहे हो नहीं मिस्टर शिवा मेरे बोलने का मतलब है कि अपने बीच में जो आर्ग्यूमेंट और जज्जमेंट हो रहे है वो अपने लेवल पे हो तो हमारी फैमिली हमेशा खुश रहेगी समझ गए यूर आउनर वैसे आप अच्छा मना लेते हो यूर आउनर मेरी तो आदत हो गई ऐसे हसा हसा के मना लेने की लेकिन तू इसे छोड़ तू मत मना तेरी उमर बित्ती जारी है मेरी बात समझ ठीक है पपा अच्छा मेरी बात सुन शिवा अंदर हम दोनों ऐसे ही फ्रेंड्स की तरह रहेंगे दूसरों के सामने तुम मेरी मत सुना बिल काओ बर में चक्कर लगाने की जरूद नहीं है नहीं तो तुम्हारे दात मिकाल दूगा हमाज गया ना ठीक निकल आभी जारो नाटक क्या कर रहा है निकल यहां से अधर नहीं चाहिए वह बेटा बना रहा है वहीं बहुत है निकल यहां से पहले चाय तो पिला दे मुझे और कुट्टे को लेकिजा अधर क्या माज रहा है इस पागल के चक्कर में में धंदा बर्बाद हो जाएगा तू देखना इसने क्या किया है यह देखना क्या ले आ भाईया ऐसा क्यों कि आपने साथ ही था वो मेरा छोड़ दो क्या चाय पिलाता तो चला जाता ठीक है इसे लिए जाकर दूर फेक कर आओ जाओ जाओ ना वह फेक देंगे के दोक्तर फाबचारा अब फागल हो गया है कि गाओं से गए 10 दिन हो गए तुमको तुमको कहां गए थे एक और चाय दे भाई भाई एक और चाय देता है कहां कहां नहीं छुंडा तुम्हें कहां गाइब हो गयते गाड़ी में फूल चड़ाने के लिए आदमी चाहिए से मुझे गदे के तरह काम करवाया फिर एक फूटी कोड़ी भी नहीं दी खाने के लिए पैसा मांगा तो मुझे मारने लगे यह देख भाप रहा हुस्पिटल जाने के लिए पांच रुपए नहीं है बस वाला पैसान का था उस पर चड़के आ गया तुम भी ना चलो पहले इलाज खुद कर लूँगा पैसे दे यह लो इतना काफी है देख लूँगा भाई बैठो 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 सबसे पहले अस्पताल जाना समझ गए ना बाद में सीधे सलून जाना और बाल कटवा लेना घर पर बहन की शादी है बेबी की शादी है और तुम्हारे जाना और घर चले आना समझ गए जाओ सीधे अस्पताल जाना मैं चला जाओ गए ना क्टाल जाओस untuk मुदा ऑी भर बहुताल जाना समय में सादी है उडे हैा ले से और खव जाना की शीजन सीदित को खवार सालुम्हारा से घ्म जाना यार जाना शीवा शीवा चलो इधर आओ मारूंगे तुम्हें इधर आओ मामा क्या है बोलो मामा मामा, मेरी एक हेलब करोगे मा कैसी हेलब मामा मामा, मेरी भी करवादो ना मामा क्या, शादी , तुछे शादी करनी है प्रीस मामा ठीक है ठीक है तुम रोव मत रोना मत कल सुभा बड़े मंदिर में शादी होगी ठीक है अपने मम्मी को बोल देना ज़ा लगता है जहां पहुच न था वहां पहुच गये यह देखो क्या बात है गाव का सरपंज भी सायरन की गाड़े लेके गुपता है यह यह गाड़ी का रजिस्ट्रेशन देखना टी एन 59 मदुराई की गाड़ी है अंदर शायद कोई मंतरी आया है डर रहा है क्या तू डरूं यहां पर सीता कौन है किस दे पकारा अरे यह दादी को भी अंदर ले ले आज़ा वांदर आज़ा यहां पर कोई हमारा पीचा नहीं करेगा बटना अच्छा नहीं होगा अरे जी कहा है आप दो लड़के घर में घुसका सारी ओर्तों को ले गए हम बहुत खुश नसीब है कि आपकी शादी देंगने हुए हमें शुक्रिया क्यों करें है हमें आशिरवाद दीजिए यह हमारी खुशी का दिन है अब तुने बचेगा तुम खुश हो ना बहुत बहुत खुश हूँ मैं ए जी यह भाई लड़का है अंकल वह आती बहुत घुसे में लग रही है शरम नी आती तुझे सास बहु की परिशानियों का वक्त जा चुका है अब सारी बहुए अपनी सास को मा जैसा समझती है और तू है कि छे माबाप की खुशियों में ही बच्चों की खुशी होती है उन खुशियों को पाने के लिए तुम लोगों को बस अपनी सोच बदल नहीं थी कहा आकर क्या बात कर रही हो क्या करेगा तू हम सब लोग को अंदर डलवा देगा क्या नहीं तो गुंडों सो पिटवाएगा इतना ही पता है तुझे तेरे बारे में अची तरह से जानता हूं रोड पे जो कच्रा ले जाकर फेकते हैं उनको नमस्कार करता है ले करवाना पुन्य का काम है जो तुझे नहीं मिला वो अफसर मेरे बेटे को मिला है जा जाकर उनका आशिरवाद ले थोड़ा बहुत पुने कमा ले जा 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 चली जाकर आशिरवाद ले लो वरना हनीमोन के लिए निकल जाएंगे देखो बेटा शिवा तुमने अब तक कि मैं कैसी गाड़ी चलाता हूं सिर्फ जब आंटी पीछे बैठती है तो इनके हाथ पर हेंने लगा है मामा है आजाओ खाना खाली है अहां जी खाली है और अब सब ओके ना तुम हैपी हो ना हैपी मामा ममी रो रही है दो दल से खाना नहीं काई दाताची का भी बुरा हाल ह वो बीमार होते जा रहे है हुआ यह था कि दादी साथ साल के उमर में चल बसी दादा को पहले किसी से प्यार हुआ था और ममी चाती थी कि दादा की उनसे शादी करा दे आज 20 साल हो गर लेकिन उनके घरवाले दादाची से उनकी शादी कराने के लिए तयाद नहीं है मामा टादाची किसे शादी करा दो प्लीज बेबी जाओ अपनी मा के पास जाओ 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 बाई बेटा आप जाए मैं आ रहे हैं हाँ छोटे मैं भूल गया था वह बगल में चंदुक की दुकान है उसे कबड के पैसे देने हैं ठीक है मैं जरा उपर जा रहा हूं टीवी का ओर्डर देना है ठीक है पापा और बरतन की दुकान पर जल्दी आ जाना है ठीक है कि अधिक है वह कवर्ड घर पे उतारो या फिर बाहरी रख दू ने घर पर उतारेगा तो बेटा रहा है कल सुबह घर पर पहुचा दूँ ओके थैंक्स जी बहुए कि क्या हुआ भी क्या हुआ! जो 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 झाल मैं शो जो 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 पापा मैं जाकर मन्नु को जोटे क्या पापा तुमने क्या बता है कहां जा रहे हो मैं मन्नु को देखने जा रहा था पापा ठीक है जाओ पर संभल कर जाना ठीक है पापा कि अपने घर पर आकर चिला कर लड़ाई करके जाता तब तो फिर ठीक है चलता था पर उसने उस दिन ऐसा कुछ भी नहीं किया उसने सिर्फ अपने बेटे शीवा को एक बार देखा उसके बाद साइलेंटली वहां से चला गया यहीं बात मेरे दिमाग में घूम रही है आज पीच रास्ते परिकातमी को काठ रहे थे उसकी शक्ल कैसी थी पता है मुझे उसकी आखों में गुस्सा नजराया वही गुस्सा जब वह अपने बच्चे को छोड़ कर जा रहा था तब मुझे नजराया था मुझे उसका कोई डरवर नहीं है मेरे पापा भी कितने गलत नहीं होगा तो क्यों फाल तो कुछ भी सोचता है कि मन्नू कि कहते हैं जिन्देगी में छोटा सा डर आते ही अपनी सारी गलतिया याद आ जाती है कितनों की शादी रुका कर उनके माबब का शराप लिया होगा यह वहीं माबब है जो तेरे हर किये काम पर तुझे प्रब्लम ना चाहें यहीं डर है ऐसा कुछ मत सोच तुदुखी मत हो यार शादी में जरूर आना भाई अरे शादी की तैयारी तो आपने शुरू कर दी पर आप ही नहीं मिल रहे हो हमें कुछ काम हो तो हमें भी जरूर बताएगा क्यों भाई गाउं की सारी शादियों का पूरा काम मैं ही करता हूं यह मेरी बेटी की शादी है और इस घर का पहला शुबकार्य है मैं ही पूरा काम करूंगा समझ गए तुम शादी में आकर सिर्फ खाओगे और आशिरवाद दोगे आप अपनी फूरी फैमली के साथ आईएगा हम भी जरूर आएगे जरूर आएगा हम था पर था आद अगर था अगर आद देख क्या रहे हैं गुलाब जल बढ़िया नहीं जाया गार कि अंदर जाएगा तो फिर भूल जा तो पूले ना कभसे नाटक कि जा रहा है क्या बात है तेरा भाई यहां पर पीकर मचमच कर रहा है तुझे जा कर देख उसे शिवा इतनी पी रखी तुन्हें यहां सब्सक्राइब चलो पकवास मत कर वाने इधार इधार चल्ड़ का सुनिये ना तुम इतना पैनिक चैनल गया तो तुम्हारे साथ रहुआ तै यह उसे चोड़ो यहां सुनो गहने चाहिए पेटी की चाबी का यह पास थी ने पास थी क्या र सोच रहे होंगे क्यों है ना अंकल आपको सब कुछ पता ही है एक बियर दो बियर कॉल्टर हाफ फूल चिकन सिक्स्टीफा सिग्रेट पकेट यह सब ले ले ठोड़ा कम पड़ेगा क्यों रूम बुक करना है क्या कल सुबा तुझे शादी में भी आना है चला आपके लिए सबसे पहले उसकी शादी होगी फिर उनके छोटे भई शिवा की शादी होगी कि बहुत बढ़ी हो कर ले खर्ले कर ले कर ले मुर्गा ए मुर्गा रुग्या मैं भी आ रहा हूं है इधर आए अरे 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 तोड़ा मेरे काम आजाएगा सबकों मिलना चाहिए चल्ट्ब अब जल्दी पिकार जल्दी बरना है क्या जब जल्दी कर ठीक अब सुनाओ मत इतना चल्डी जल्दी करें जल्दी अब जल्दी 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 आपकर अब आपकेट कर जाए जब आइब जल्दी जल्दी जैसे दिखते हो अब कुछ नई याद एक जनली आदे जो यह क्या है दो बोला था ना दो फूल लिया था आते समय एक ने धक्का मार के गिरा दिया काने वो वो बुलू शट वाला है ना वो बोतल तोड़ी सौरी भी नहीं बोला और चला गया अरी क्या है पीर थंडा मागा था उसने ओमलेट थंडा दे दिया खाली बोटल चाहिए जैसी यह बोटल खाली होंगे बता दूंगा अरे इसे पांच रुपर चाहिए यार बोटल गिरा के सौरी तक नहीं बोला तुने तेरी तो बॉस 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 सौरी बॉस सौरी बॉस मंडप में इतना सारा काम है यहां क्या कर रहा है इडियेट्स ए भाई तेरी सॉरी हमें नहीं चाहिए बोतल इसने फोड़िये तो सॉरी भी यही बोले मैं लाता हूं आपको जितना सॉरी चाहिए मैं बोल देता हूं अरे सॉरी क्यों बोल रहा है इसे तू चुपकर गधा कहीं का पीके नौटेंगी बूलिये बॉस सुनो बाई फोन करके किसी को कुछ बोलो मत कोई बड़ा सीन नहीं हुआ है यहाओ अरे उनको लेकर आँ बोलो बाई कौनसी बोतल चाहिए कौनसा प्रेंड चाहिए चलो आओ है हमारा प्रैंड यह नहीं मिलता मार्केट में जाना होगा चाले वारे सार यार यह तो डेविड का इरिया है मन्नो कुछ भी हो जाए बहन के शादी नहीं रोकनी चाहिए ठीक है क्यों भाई तेरे एरिया का वाइन शॉप बंद है क्या नहीं ऐसे यह फंक्शन था क्या शादी हाँ दोस्त की जी हाँ गाओ के सारी शादीयों को रोक कर तू अपने दोस्त के शादी करवा रहा है वो दोनों प्यार करते हैं दोनों के घरवाले भी मान गए और अब वो दोनों शादी कर रहे हैं और हम सारे दोस्त लोग पीने के लिए बैठे थे इसने अपनी पूरी बोटल तोड़ दी और सॉरी भी नहीं बोला भाई बहुत स्याणा बन रहा था यह तो मैं दारू लेके देता हूं कौन है क्या है देखता भी नहीं हाँ करें भी होश्यारी करता है इस पहे क्या लिखा है हमसे झूट बोल रहा था ए तेरे हर की शादी है नहीं यह तेरी है क्यों शिवन हम का फ्रेंड ही हो सकता क्यों बें हाँ हमारा शिवा नमका उसके घर की शादी में गए थे वही है ये ये लोग पीने के लिए कहां बैठे थे मेनूर सरकल के पास इस मंडप में अपने आदमियों को भेज मुझे जानना है आखिर शादी किसकी है अब या आज़िकर आखिर शादी में अब अब तक तो मैंने कुछ सोचा नहीं था तुन्हें बोल दिया है आप नहीं रुकोंगा मैंने क्या बोला रुक चाहां मनी मंडप में जाके चार लोगों को काट डाल यह देबेट बात करके सुच्शा लेते हैं। मेरी बात सुनिए टेविट भाइ एक मिनिट ब्लीज स्पुनेश्यगर अंदर आप के मेरे मम्मी पापा भेन का कोई लेना देना नहीं है, तेरा और मेरा लेना देना है ना उतना ही बहुत है, मेरी गलती है ना डेविड भाई, आप कुछ भी बोलो मैं करता हूँ ना, पर मंडप में कुछ मत करना, मुझे जो करना है कर लो, कुछ भी कर लो मेरे साथ भाई, कोई और घरवालों को कुछ हुआ तू भी कुछ भी कर सकता हूँ क्या है हसके बोल रहा हूँ सीरियसली करके दिखाऊंगा समझे क्या करेगा तू क्या करेगा तू आपके लिए कुछ भी करूँगा डेविड भाई आप बोलो न मुझे क्या करना होगा तुने मेरी शादी रोकी थी ना, मैं अभी शादी करना चाहता हूँ, जा और जाके लड़की ले गया, मैं वेट करता हूँ ठीके भाई, लड़की कोने बता दो मैं उससे बात करता हूँ यही है लड़की, और इसकी दो मेहने बाद शादी है, मैं लड़की से प्यार करता हूँ, जा, इसे उठा कर लिया पहले बता दे दे डेविड भाई, ठीक है लड़की उठाने के बाद फोन करता हूँ, बता ये कहा न जा के पहले उसे उठा, इसे उठाने के बाद तु बस मुझे इंफॉर्म कर, मेरे बंदे वहाँ पहुच जाएंगे ठीक है डेविड भाई, ठीक है, यहाँ पर तो तु ठीक है ठीक है बोल रहा है, लेकिन यहाँ से जाने के बाद अगर तुने कोई गड़बड की ना तो समझ ले, वहाँ मंड़प में कोई भी जिन्दा नहीं बचेगा अच्छा बोस, हाथ में जो कड़ा पहनते हैं वही लोग सिर्फ मारते हैं, धागा पहने वाले मार नहीं सकते जओ, जओ, पहले तु जिन्दा लोडता है, क्या ये देखते हैं, किसे उठाने जा रहा है, पता है तुझे, मदुराइब मरी वासन की लड़की, जो उस गाउँ में पेर रखता है, उसके पेर काट देते हैं, जो उसका दाम लेता है, उसके जुबान काट देते हैं, चल के फोन करना यह तो क्या बोल रहा है यार तेरा जाना जरूरी है हम उसे रोक नहीं सकते क्या शादी के माहून में कोई गड़बर नहीं चाहिए और इसलिए मैं राजी हो गया एए जो बोला है वो कर जो करना है कर जा बाइसाब मदुराई के लिए बस कहां से मिलेगी कि आज मोरत का दिन है वह देखो लाश्ट बस निकलने वाली है जल्दी जाओ यह यह चलता हूं संबल के जाना अलो मदुराई क्यों जी हां मदुराई में का मदुराई बस स्टेंड पर तुम मेरा ही मजा कोड़ा रहे हो बोस मदुराई में क्या फेमस है अरे पूरा मदुराई फेमस है वो नहीं भाई मदुराई में और क्या फेमस है मदुराई बोले तो मार काट मदुराई बोले त मदुरही बोले तो मेरा भाई मनी वासम नमस्ते भाई मैं उधर बैठ जाओं क्या अरे भाई कैसा है तू मैं ठीक हूं तू कैसे मैं बिल्कुल ठीक हूं भाई साली का जनम दिन है तो मैं शादी पे नहीं आ पाऊंगा हा लेकिन जैसी उनकी शादी हो जाएंगी उनको घर पे दावत के लिए बुला लूँगा बुरा मत पानना भाई अच्छा चल ठीक है मैं मदुराई आया हूं तू कहा है तू मदुराई में है क्या वहां बेहन की शादी है और तू यहां मदुराई में क्या कर रहा है सुन भाई मदुराई में तू कहां पर है माटदावनी के बस्टैंड पर भाई आज पास में देख ले उसी के बैनर होगे उसी के बड़े-बड़े होटिंग भी लगे होगे ऐसी कोई जगा नहीं है जा उसके पोटों नहों बाई जरा समब्ल गया उसके घर से लड़की तो दूर तू पैन भी नहीं उड़ा सकता यार।ःक है तू जो बोलगर मैं समझ गया पर मेरे हालाद को भी जरा समझ कल मेरी बहन की शादी होने वाली है मैं मेरी बहर के शादी नहीं देख पा रहा हूँ यार मेरी वज़े से उसकी शादी रुखनी नहीं चाहिए यह मैं चाहता हूँ तु मेरी एक छोटी सी हेल्प करेगा मुझे उस मंतरी की बेटी से मिलना है और फोटो लेना है उसका बाके सब मैं देख लूँगा उसके साथ फोटो लेना है अच्छा ठीक है भाई उसके घर का ड्राइवर मेरा दोस्त है तो मैं उससे बात करता हूँ लेकिन अगर कल को तुब फस गया ना तो मेरा नाम मत लेना भाई जल्दी से फोन करना यह कल का पेपर है आज का अभी तक आया नहीं आ रहा है आज की नीज मुझे पता है कल की नीज मुझे देखनी है मन्नु शिवा कहां गाइब हो गया कब से फोन कर रहा हूं फोन ही नहीं उठा रहा यहीं कहीं होगा किचन में शाहिद लोगों को खाना परुस्रा हो चोड़ू आनी मैं तुझे सब काम का ठेका तुम ही ने ले रखाए क्या वह क्या करेगा उसे भेज जल्दी ठीक है ठीक यार मैंने पूछ लिया है उस लड़की का नाम भारती है अपुलो कॉलेज पे पड़ती है दू आज आएगा तो उसकी फोटो ले सकता है हाएज मैं अज हमारे कॉलेज के स्टूड़न और मतुराई के प्रख्यात मनिवासम भाग्यात कि एकलौती प्यारी बेटी भारती मनिवासम आज हमारे लिए एक कविता सुनाने जारी है अरे तालिया क्यों नहीं बज़ा रहे हैं सुनते हैं फ्रेंट्स कि अरे बगवार प्लीज अजा लेना यह पॉल पाएगी मुझे तो तेंचन हो रही है कि अर्वार कि अर्वार कि किसी से नहीं जुड़ा कि किसी से नहीं जुड़ा मैंने पहले ही कहा था स्टेज पर माइक के सामने बुलना इतना असान नहीं इसे लगा एड्रेस बताने जितना असान है इसके लिए गड्स चाहिए होते हैं अगर तुने अपने पापा की तरह वाइट शर्ट पेंट पहना होता न तो माइक भी शर्माता है पॉलिटिशन के पास तो ये माइक शर्माता है और हमारे सामने इतना आ रहा है हां रुकिये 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 ये सब क्या है तुम्हारा नाम भारती है और स्टेच पर कविता बोलने से डर रही हो ऐसे डर के काम नहीं होगा तुम्हें हिम्मत दिखानी होगी मेरे साच चलू हाई फ्रेंड्स यहां पर अंग्रेजी गाने पर नाचा तो आपने बहुत एंजॉय किया हां मुझे पता है जिन्होंने ये डांस किया काफी अच्छा किया लेकिन यहां पर एक गाउं की लड़की है और हमारे मदुराई की है और इसका नाम है भारती और आज यह भारती हमारे भारत के बारे में कविता सुनाने जा रही है तो आप सुनोगे आप सुनोगे अच्छे से पड़ेगी तो हम जरूर सुनेंगे एक मौका तो दो खुश हो अब कहां गया वह फोन पर बात करते हुए बाहर चला गया अपने बदे पर भी मैंने इतने क्लाप्स नहीं सुने थे ए मन्नू कोई प्रॉब्लम तो नहीं है लफड़ा तो कुछ नहीं है ममे पापा को तो संभाल लिया है पर कविता का क्या यार कैसे भी करके संभाल मैं उस लड़की से मिल चुका हूं और उसके सेलफी लेके आ रहा हूं ला ला मुझे फोन दे हलो भाया है अरे कवी अरे कै कैसी हो दुलनिया वो सब छोड़ तू कहां पर है कोई बड़ी प्रॉब्लम है क्या क्या ने ऐसा कुछ नहीं है आखिर वो है कॉन वो तेरा हाथ पकड़के ले जा रहा था और तू इतनी खुश हो रही थी मेरा लवर है वो लवर है जिस जिंपल वाले लड़के की बात की कि वहीं है यह हां सब्सक्राइमां वहीं है वहीं है कल राज से तु कनी है कहां पिए तू तु आया नहीं तुम्हें शादी कि इन Strongest жisBT जल्दी आजाना धोड़ी दिर में पहुंच आउ Mark लिकिन बाप लिडवर स्टाइल में जानती हो वो थोड़ा एमोशनल की हो रहा है क्यूंकि उससे पता है कि तो महिने में मेरी शादी होने वाली है इसलिए एक और बात बताऊं पता है अभी वो यहां कर मुझसे क्या कहेगा I love you very much यहीं देखा अब तु क्या करने वाली है भागने वाली हूँ भागने वाली है अभी नहीं बाबा उसने मुझसे दो महिने इंतजार करवाया ना आदा गुंटा तो मेरा भी बनता है सेलफी अरे यार औरेड़ी इससे सब पागल समझते हैं हम इसके साथ रहेंगे तो हमें भी पागल समझेंगे हमें से दूरी रहना चाहिए तो हमें प्राइब रहें तो हमें बनता है किए orous ervation मुझे देखकर डर्री हो मैं मिनिस्टर की वाइफ उसलिए येस माम दर ओ मैं sells hamdesse m sizi yellow couch दर्ना चाहिए मैं मिनिस्टर की वाइफ उना डर्ना मत ऐसा जब मैं बोलूगी ना इस इतकला ना है अब जाये ओके मैटम अच्छा है ना मुलों बहुत अच्छा है अब है किसके इसको नहीं कि यह वाला देखो तो यह वाला देखो वाट यू वाटर ओके ठीक है जब मैं यहां आए थी तो मुझे देखे सब डर रहे थे मिनिस्टर की वाइब जो हो मुझे बहुत मजा आया वन फोटो प्लीज फोटो अब बताओ तुम्हारे अंदर इतनी टेरिंग कहां से आ गई अभी बिटर लग रहा है मुझे तुम्हारी आखें और तुम्हारे जुबान सच तो बता रही है पूरी सचा ही बताओ वो तुम्हारे साथ मेरे साथ नहीं तुम्हारे साथ मेरे साथ मेरे साथ कालेज में तुम्हारा फैन हो गया तुम्हारी फोटो लूँ क्या तुम्हें बस फोटो चाहिए एक फोटो के साथ तुम लाइफ लॉंग जी पाओगे त ऐसे सब नहीं हो सकता हम दोनों साथ मिलकर एक आलबम बनाते हैं टेकीट कि टेक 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 टका कर तू क्या वहis somaat पार्षा लेने गोई ते इस यह भाग रही है तो ठीक है पर जाके पहले दादी को बताई अरे सुनो मैंने तुमसे बड़ा हार मांगा था कहां है इस नाइस टी सर गाव में नहीं है उनकी मां है आजाईए नमस्ते माजी मेरी बेटी की शादिय हने वाली है उसी का निमंत्रन देने आया हूं अइसा क्या आईए ज़रूर निमंत्रन देने आये हो जी मेरी पोती भागने वाली है तो मुझे लगा कि आप लोग उसे बचाने आये हो यह देखो इसके साथ ही भागने वाली है आप सीरियस मत लेना हुए है है आप एक चलते हैं चलते हैं चलते हैं चलते हैं तुम्हारे घर पे सब नॉर्मल है ना ना मुंण है आप उड़ी की वज़ाए से सब की जान जाने वाली तुम सब क्या रहे हो गाओ के सारो लोग निता जी के साथ गए हैं मौका देखकर वो घर में गुज़ गया जो मन में आए करो जा अधियार देरे और इससे नहीं छोड़ेंगा है सब लोग मेरे पीछे आओ अपने निता जी की लड़की को लेकर भागने वाला अंदर बैठा है रुको भाई मुझे लेगा वह बुट्टी सटिया गई है और बकवास कर रही है उसके बाद देखा वह लड़की भी तयार है रुक चा उसका गला ही काट देते हैं घर के अंदर कुछ भी नहीं बाहर नि जा रहा है और पेन की इजाज़त मांग रहा है नाइस चलो चलो अब चलते हैं वह इतना बहादूर है तुझे सामने के दर्वाजे से लेके जाएगा नहीं होता ना तो घर पर भी नहीं आता हूं बाइग टाटा क्या हुआ चलो चले चलो क्या हुआ क्या हुआ सुनो पहले हमें एक सिल्फी ले लेते हैं अहां ठीक है ले लेते हैं यह तो सेल्फी खीच रहा है यह भाई हां बोल डेविट की लोगों ने अपना कारेकरम चालू कर दिया है उसके दो आदमी यहां पीकर आये और सेल्वा भाई को बेकार में पिटना चालू कर दिया बहुत गलत हो रहा यार मुझे क्यों मारा तुमने है एक मिनिट यहीं रुको क्या हुआ शादी तो नहीं रुकी ना शादी अच्छी तरीके से चल रही है पर पापा को थोड़ा बद कुछ पता चल गया है देख मुझे लगता है कि अब तेरहों से बात करना बहुत जरूरी है अरे मनु सुन सुन काम हो गया ना पापा को फोन मत दे मनु सुनन अरी सुनना मनु कैसे आप जाकर ख़ाना करें सुलका क्या है देखो मेरा बेटा जहां भी जाता है जो कुछ हमारें मुझे बोल करें लेकिन इस बार मुझसे बिना कुछ कहे गया है, वो भी अपनी बैन की शादी बीच में छोड़ कर गया है, मुझे पूरा विश्वास है कि कोई बड़ी प्राब्लेम है, इसलिए गया है, जानते हो, किसी का विश्वास तोड़ना अच्छी बात नहीं है, उससे बात होती है तो कहा देना कि वो निश्चिन थोकर अपना काम करे, उसके बाद वो मुझे फोन करे, मैं बात कर लूँगा उससे मन्नू, मन्नू, यहां काम बस खत्म ही होने वाला है है कि मन्नू, जानते हैं कि जानते हैं यहां कि वाला है कि वहां काम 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 चलाब कार हूँ है जऒे जड़ें जर्वust न hierarchy, जड़ाई ए舉 एым जडने हां हैंन्हें जड़ें चार जाड़े जड़ें है। जड़ें आपुम्डबत कि कौन है कौन से गाउका है कान के नीचे दे के उठा के फेखने करा है क्या बात करे हो वो अपने लोगों को पटक पटक के मार रहा है कैसे मार रहा है अधिके तू है इधर मैं आता हूँ अभी तू अभी कहा पर रहा है मैं अपने आदमी को लेकर आ रहा हूँ अधर अरे सून तू बता प्याई तू उसकी नेजर में आ गया तो तुझे भी पटक देगा अभी वो कौन सी स्ट्रीट में है बता मुझे कि अधर ये तो वही लड़का है नमस्ते भाई अधर बोले तो मेरा भाई मानी का असाम भाई नमस्ते भाई कि मैं नहीं से जानकारी दी अगर लोग को पता चलेगा तब तो मेरी घटिया घड़ी कर देंगे चलो बें चलो चलो यह तो खुदी फस गया गरफ टकने से मड़ जाएगा मनने दो जाने दो जाने दो इसे हाथ क्यों छोड़ दिया टाइम क्या हो रहा है दस बच रहें करेक्ट टाइम बताओ दस बचने में दो मिनिट चलो रहे चलो चलो अगया और अब मधुराय के मनिवासन की लड़की को उधा करने कर चला गया अब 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 आए बाई गाओं में नौ से दसके बिज बिजली नहीं रहती उफ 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 देख क्या रहा है जाओ पकलू उसे सुपब इसलिए वो लड़की को लेकर चला गया मानना पड़ेगा बहुत दिमाग से काम क्या उसने चलते हैं हा लेकिन तो मझे यासे कैसे लेकर जाओगी है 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 भाई इसी लड़की को लाने के लिए बोला था है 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 अ था है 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 क्या चलेगा अरे भाई की लड़की को यहां से ले गया है उसको फोन कर शिवा को फोन कर लौट स्पिकर में डाल क्या हुआ वाँ पे डेविड भाई कुछ तो बोला था ना अंदर जाएंगे तो पैर काटेंगे ज्यादा बोलेंगे तो जीप काटेंगे लेकिन ऐसा तो कुछ हुआ ही नहीं और वो तो सबके सब बेवकोफ है डेविड भाई वही पुरानी तलवार वही पुराने हतियार लेकर वही पर गूम रहे हैं वो लोग बस ट्राइंट रिलवेश ट्रेशन हाइवे सब जगा चाम लगा कर रखा लेकिन एक बार भी नहीं सोचा कि मैं ऐरो प्लेन से भी तो आ सकता हूँ अर्वा दड़की कहा है लड़की मेरे हाथ में मेरे घर की शाधी तेरे हाथ में ए एए अब यहां से कहां जाएगी तू? बाप का किया हुआ पाप बच्चे ही भुगतते हैं और उनका कर्ज भी साथ आठ साल पहले जब तू और तेरा बाप पैसे लेने आये थे तब देखा था बहुत खुबसूरत दिखी मुझे और अब बे तू ऐसी ही है यह बता यहां से कहां जाएगी इन बार भागने की कोशिश की भाई मौल के सारे लोग अमें ही देख रहे थे अब उठकर जल्दी तयार हो जा पापा आप बोलो पापा आँ वहीं परों ठीक है देख कर बताता हूं आज रजिस्टेशन था ना वो आप थोड़े बीजी थे ना भाई इसलिए हाँ भाई बोल अभी कहां पर है तु वहां पर सब ओके है ना और शादी पूरी हुई हाँ शादी यहां पर हो गई है अभी अपने बागे के रस में चल रही है अभी टेंचर की कोई बात नहीं है यहां पर सब खुश है पर तुझे मिस कर रहे है जल्दी आ जाना या ठीक है दूसरा कुछ पंगा तो नहीं है ना कुछ नहीं रहे सिंदिल अपने सिल्वा भाई को देखने हॉस्पिटल गया है हाँ और कविता हाँ पापा ए शादी पूरी हो गए इसलिए तीनों बहुत खुश है गाव के लोग सभी चले गया है अब बस अपने परिवार वाले बचे इन सब को जाने दे फिर बताता हूस डेविट की लोगों को ए पागल क्या हुआ भाई तो दुबारा कुछ करने की सोचना मत सब कुछ तरीके से हो रहा है मैं देख लोंगा तू शांत रहा सम नाइट में ट्रैवल करते वग फोन आफ रखते हैं इतना भी पता नहीं अभी कहा है तू प्लैन में छोटा सा चेंज है मदराई के एरपोर्ट पर तुरंत एक फ्लाइट आई थी कोयम बतूर के लिए तो अभी मैं कोयम बतूर की फ्लाइट पकड़के कोयम बतूर आ गया ये काम कर दिया इसे के साथ अपने टील ओवर उसके बाद आपका मेरा कोई कांटेक्ट नहीं होगा समझ गए ना हो शादी हो गए तो आवाज में अकड़ा आ गई तेरी कल मंडप में किसी एको काड़ देता ना तो दूला और दूलं के घर वाली यही सोचते रह जाते कि या कि ऐसा हुआ क्यों लेकिन अभी भी मौका चुका नहीं है तू क्या अपनी बहन को विद्वा बनाना चाहता है नहीं ना तेरी बहन सफे साड़ी में मुझे भी मिल्कुल अच्छी नहीं लगेगी सिचुएशन का फाइदा उठाना अच्छी बात नहीं है अच्छा अब तक समझा नहीं तू तेरे जैसे लोगों की सिचुएशन से खेल कर ही तो हम सक्सस के रास्ते पर चलते हैं डेवेड जो लड़ाई के लिए हर बार इंकार करता है उससे लड़ाई नहीं आती है नहीं समझना चाहिए बलकि वो किसी बड़ी लड़ाई के लिए तयार हो रहा होता है अब मुझे बताओ मैं क्या करूं तो एक बड़ी लड़ाई के लिए तयार हो जा एक बात और बोल कि कहा आना है इसका मंगेतर यहां रहता है कि नहीं इससे मुझे कोई लेना देना नहीं तू इसे यहां से लेके जा बस मैं तुझे आदे गंटे में फोन करता हूं ठीक है तुम्हारी बाते खतम हो गई जानते अभी मुझे कैसा लग रहा है जैसे तालाप की मचली को उठाकर समंदर में डाल दिया हो छोटे से पंची को जैसे नए-एपंक आ गए हो बहुत अच्छा लग रहा है अब यह तुम्हारा हाथ पकड़कर सांसे रुख जाने तक भागन आपने जैसे बोला था मैंने बिल्कुल वैसा ही किया मारी लॉकाप में मारा गया उसका जीजा कल रिया हो जाएगा यह बता तो इतना बोर क्यों कर रहा है यह सब कितनी बार बताएगा पर जानो ठार चेवर करते लग्या कि व्या कि बताएगा दूक कि व्या झूवत, अब झूा जू़ हां? तो बल्लेब बुलाया? हां? कि आप बल्लेब कि बोलो कि तुम अपने पैसों से मुझे एक ब्रेस खरीद कर दोगे क्या हाँ खरीद लूँगा कि अज़िए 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 उस कुम्ब कोलम वाले को फोन करना है मुझे मारने के लिए बहुत कमजोर लोग भेज रहा है वो गाड़ी रोक रहे हैं डेविड भै आ रहा हूँ मैं आ न तुझे मैं भी देखना चाहता हूं कमजोर आदनियों को क्यों भेजता रहता है तुझे कुछ हुआ नहीं न मैं डर रहा थे कि तुझे कुछ हो ना जाहे जरा समलके धीरे धीरे मैं तुस्से अपना बदला लेने वाला हूँ तुझे मैं तब तक मारूंगा जब तक मेरे कलेजे में ठंड़क नहीं बहुत जाते ही तुझे अपनी काड़ी के पीछे बांग कर खीच कर अपने काउं तक ले जाओंगा मैं भी यही चाहता हूँ आजा और जरा जल्दी आना गेम तो शुरू हुआ है और इ तेरी होने वाली बीवी को लेकर भूम रहा है इस तमें कोयम बतूर में है तुझ में तब है तो उसे पकर ले क्या हुआ है अभी गेम में बज़े आ रहा है ना हाँ कहां जा रहे हैं बस अभी आता हूँ है अब बोल सब निकल गए क्या अब सब निकल गया है लेकिन डेविट के लोग यही पर घुम रहा है वो सौरी बोलना था यह सब मेरी वज़े से हुआ ना उस दिन मैं पीने के लिए नहीं गया होता तो यह सब होता ही नहीं मेरे चकर में तू फाज गया है यह पागल ऐसा कुछ भी नहीं है बस अर थोड़ी देर के लिए संभाल ले ना उस लड़की को छोड़कर मैं तुझे दुबारा कॉल करूंगा ठीक है ना ठीक है भाई ओके है अलो ब्रदर यहां पर लड़कियों के कपड़ों के कोई दुकान है क्य वहां पर एक बड़ा मॉल है वहां जा सकता है थैंक्स ब्रदर यह वह मेरा है पता लगा क्या चल रहा है मदुराही में फोन लगा जानता हूं शादी के दो दिन पहले ही निमंत्रन चुपवा कर पूरे गाउं और देश में बटवा दिया ताकि जो चुपा हुआ है बाहर आ जाए हाँ डेविड है का है तू मुरुख फिल्म मॉल में है है मैं एक गेम खेलना चाहता हूं पर तू कुछ और खेल खेल के मजी दे रहा है ठीक है वही मॉल के सेकंड फ्लोर पर एक कॉफी शॉप है तो वहीं रूप मैं तुझे वहीं बिलता हूं उस लड़की को मुझे सॉप दे और तू आजाद हाँ ठीक है तू पहले जल्दी आजा कैसी लग रहे है ये ड्रेस हां कैसी है अच्छा नेक्स प्लान क्या है काफ दो क्या पच्ची दो एं बन हुआ ना तुम्हारा मेरे साथ कॉफी पीने का मन हुआ ना अच्छा बोलो और क्या हुआ नई तुम ही कुछ बोलो ना मैं बोलू क्या मैं क्या बोल सकती हूँ मेरा तो एक ही साइड है जैसे वॉल के पोस्चर का एक ही साइड होता है लेकिन मुझे लगता है तुम्हारी लाइफ में बहुत कुछ हुआ है तो तुम बोल सकते हो बोलो बोलो वो सब हुए बिना ही तुमने हैं मुझे हगैं किया दून लिया ना बोलूगा नहीं तो छोड़े की नहीं इस तुमझारा doorman किया श्रॉष है या इससे पहले भी तुमनेग से प्यार किया है मेरी बाद छोड़ो, तुम्हारे पीछे कोई नहीं पड़ा गया? मेरे पीछे? बड़े घर के लड़के पड़े हैं, बला और किसके हिम्मत होती मुझसे प्यार करने की लेकिन हाँ कॉलेज में थर्ड येर में दो तीन लड़कों ने ट्राइ किया था उसमें से एक तो मेरे पास कभी आया ही नहीं, दूसरे ने मुझसे कभी I love you ही नहीं कहा इन सब के लिए daring चाहिए होती है, ये सब क्या प्यार करेंगे और भगा के मुझसे शादी करेंगे अच्छली कॉलेज में सीन क्रियेट करने में मैं बहुत आगे थी, बहुत सीन क्रियेट किये मैंने, तुम भी सुबा तक देखना, एक आज सीन तर तुम्हारे साथ भी क्रियेट हो जाएगा बिल्कुल, क्या सीन था, चांस ही नहीं, सूपब था अच्छा, अब तुम बोलो, हाँ, बीच में बोलना नहीं है, बचपन में कुछ छटवी में, चे साल के थे, आभी बोला था न, बोलूं क्या, रड़ी हो, छे साल के नहीं, मैं जब छटवी में पढ़ रहा था, तब गाउं में एक लड़की थी, वो बहुत सुन्दर थी, माला दीदी आपकी एक ताप नमश्कार कारते हैं, एक आज के कलेक्शन का अदा हिस्सा मुझे दे दे ना, ठीक है, ए शिवा, रुग ज़े ले, इसकी वज़े से मेरी पढ़ाई का सक्क्या नाश हो जाए, ये कंजूस तो एक रुप्या भी नहीं देगा, कौन से कलर के कपड़े पहन पेपर देते हैं, लव इज, कलरफुल, इसलिए मैं कलरफुल लेटर देता हूँ, ए तेरी दीदी को बोलना लेटर पढ़ने के लिए, उसे बोल, उसे मैं बहुत खुछ रखूँगा, पहले रोना छोड़ दे, और पैर दो क्या, नाख के बाल जल रहे हैं, सॉरी यार, भ पाला दीदी चाहिए, मेरा बेटा डॉक्टर बन गया, लेजे, क्या मनस्वामी, खुशी में कुछ भी मागूँ हा, तो दे दोगे क्या, भी क्या दोंगा, खुद को बेज कर देना पढ़ेगा, अरे तुम्हारा घरी काफी है, दो जनम बैट कर खा सकते हो, क्यो रहे शिल भाई, महारो जैसे राजा बन गया हो, हमारे राज में पहले नंबर पर आया है मेरा बेटा, और इस गाउ में पहला डॉक्टर है, मेरा सीना तो फूले गाई ना, तुम्हे और पूरे गाउं को अब यही बचाएगा, चलता हूँ, चलता हूँ, डॉक्टर बेटा, जी भाई, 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 हमें बुखार आएगा ना, तो इंजिक्शन मत मारना, वैस छोट इसी टैबलिक दे दे देना, ठीक है, ठीक है, कहा जा रहे हो, घर तो उधर है, तुम लोग इधर जा रहे हो, ट्यूशन जा रहे है, माला की घर पर जा रहे है, यह लो, तुम्हारे अच्छे हो, पर तुम भी वैसे ही निकले, ए मनस्वामी, यह देख, तेरा डॉक्टर बेटा क्या कह रहा है, गाई को माने वाली सुई लोगों को लगा कर माल डालेगा, गाउवाले सब होशियार हो जाओ, होशियार, ए शिवा, इस डॉक्टर ने पेपर पर क्या दवाई लिखे जरा पढ़ना, इसमें तो कविता लिखी है, इस अच्छे से साफ कर देना, यह लोग लेटर देते हैं, इससे हमें कमाना नहीं है, समझा क्या, वरना, दस रुपए के लिए, शिवा ने अपना प्यार दान में दे दिया, ऐसा पूरा गाउ बोलेगा, छोड़ना, इतिहास बोलेगा रे, चाहे कुछ भी हो जाए, आज तो अपने प्यार का इजहार करेगा, यह गाव वाले मुखिया, पहले कि बेटियां आवाज नहीं उठाते थी, और आज तुझ में इतनी हिमत आगे कि तुम से पैस कर रही है, यह कितवा गाव है, करो, जाओ, जाओ, निकोई आसे, गुस्ते में चल, भाग, भागे आसे, हर गाव में लेकर, बीसी जमा करके, सभी को विश्वास दिलाकर, आखेर में धोका देते हैं, इस गाव में आकर भी आट साल हो गए ना, फिर भी, इस से पैसे लेकर, उस से चिनकर, उस से चिनकर, अब करजा बढ़ गया है, तो फिर से गाव अदल रहे हैं ना, सही का ना, ये समय तेरी शादी के लिए कर रहा हूं बीटी, ऐसी शादी मुझे नहीं चाहिए, मेरा आपके बिना कोई नहीं है, आपका मेरे बिना कोई नहीं है, इसी कामे रुपते हैं बिता जी, देखिए और शिवा को छोड़कर मुझे चाने का मन भी नहीं कर रहा है, शिवा को छोड़कर जाने का मन नहीं कर रहा है, या शेलवा को छोड़कर जाने का मन नहीं कर रहा है, सब पता है मुझे, पर सुन, अब दो ही रास्ते हैं, बीसी खत्म होए, चार दिन हो गए हैं, कल नहीं दिया ना तो जान से मार देंगे वो इससे अच्छा तो मैं जहर खाके मर जाऊंग। दीदी क्यों रो रही हो दीदी ऐसे शीवा यह लेटर शेलवा को दे देना तो क्या तुमने मज़ से प्यार नहीं किया तुझे कैसे समझाऊ शीवा तुम मेरा भाई है मैं तुझे बहुत प्यार करती हूं ठीक है दिदी मैं दे दूँगा तुम रो उमर लेटर शेलवा भया को दे नाय। मैं दे दूंगा हरी की शादी हो गई मज़ा है उसको भी लेके चलते हैं तुका जा रहा है शेलवा भाई आके घर पर जा रहा है तुब भूल गया कि आज टीवी पर हमारे हीरो की पिच्चर आने वाली है हम जा रहें चल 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 बहुत मज़ाएगा आखिर वही हुआ जिसकाप्टाइब सब्सक्राइब सब्सक्राइब इससर्णदी परस सब्सक्राइब सब्सक्राइब अपर है लेकात zweiten अपरे टैसेस्क्राइब सल्मान वा ओम एकरूँ सब्सक्राइब सब्सक्राइब जब काूँ परत्र śबत्र कत्रीपत कुरा। सल्द्सकर चल प्रकाईब पूछिश करें जो करें जो कि चोड़ों कुझे आपको लगा रहे हैं जुरत को इस आदमी को मिलके सब लोग मार रहे हो शर्म नहीं आती है दिमाग है की नहीं यह क्यों इस आदमी को इतनी बेरहमी से तुम सब आप रहे हो हमारा पैसा डूप गया इसलिए तुम लोगों पैसा चाहिए ना मैं देता हूं उठाव भाई उठाव इसे तुम इसकूल चोड़के यहां क्या कर रहे हो ज़लो ज़लो इसकूल जा बैया शेला बैया किदर है डॉक्टर बना फिरता था अब पागल हो गया है उसके बाप की लाश यहां पड़ी है और वह वाँ खेत में बैठा हुआ है हां बाग हां हुआ हां ब्रेंडर कुछ बोली क्या कुछ है कहां गई मुझे बोले भी ने चली गई उसने तुझे कुछ नहीं बताया ऐसे कैसे गया वह गई वह उससे जाना था तो मेरे साथ जाना चाहिए था ना मैं उससे लेके जाता कहां चली गई वह गहां वाले सब मुझे माहर रहे कहां गई वह कहां च जा शिवा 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 माला दीदी ने लेटर में क्या लिखा था मुझे नहीं पता उसे खोल कर पढ़ने की दिल में हिम्मत भी नहीं थी शिवा शिवा बहुत मैंनत करके डाक्टर बने थे वह मेरी वज़े से पागल होकर रोज रोज मेरे खार के पास खड़े होकर अरे स्थून शिवा तुमने बाप किया उसका पश्चाताप करने के लिए तुम प्यार करने वालों को मिलवाते हो नई, देखो, अभी हम बातें कर रहे हैं, अचानक एक लड़का आकर कुछ दो भूख लगी है, ऐसा कहता है, और हम लोग कुछ नहीं ऐसा कहकर भगा देते हैं, वो थोड़ी दूर जाकर बेहोश होकर मर जाता है, तब कैसा लगता है, अरे रे, दस रुपे दिये होते तो, वो बेचारा कुछ खा लेता, लेकिन हमारी वज़े से मर गया, तब कितना गिल्टी फील होता है, ना, ये भी, ये भी एक तरह का गिल्टी ही है, अभी उसी जगापर एक लड़का भूका खड़ा है, क्या करेंगे, तब हम लोग अपने हाथ का खाना उसे दे देते हैं, औ उसकी मैं मदद कर देता हूं, कोई महरबानी नहीं करता, अच्छा लगता है, माला दीदी और शिल्वा भाई के साथ, अच्छा ये बाते छोड़ो, मुझे छोटे शिवा से मिलना है, मिलवाओना, एह, वहाँ देखो, बच्पन वाली माला दीदी है, वहाँ, वह देखो, नहीं भारती, वह माला दीदी नहीं है, वह कोई और है, तुम कैसे जानती हो माला दीदी को, हाँ, मैं उन्हें नहीं जानती, लेकिन जैसे ही मैंने माला दीदी का नाम लिया, तुम में एक बेचे नहीं दिखाई दी मुझे, तभी मैंने छोटे शिवा को देख लिया, मैं हंड़ड पसंट कन्फर्म्ड हो कि तुम अब भी उनसे प्यार करते हो, भारती, भारती, वो दीदी है, यह अंग्रेज लोग मम्मी, पापा, भाई, बहन, यहां तक यह किसे चीज को भी बोल देते हैं, लेकिन हम जिससे प्यार करते हैं, उसी को यह सेंटेंस बोलने की हिम्मत करते हैं, अरे लव तो वो है, जो बच्पन में मैंने माला दीदी से किया था, कितना विश्वास था उनका मुझ पर, लेकिन मैंने तोड़ दिया, और इसे लिए तो मेरा विश्वास भी नहीं तोड़ोगे, हर बार मैं किसी न किसी को खो कर जाता हूँ, लेकिन इस बार चेलियन के लाश लेकर जाओंगा, और अगर उसने मुझे टपका दिया, तो तुम सब वापस लोट जाना, समझ गए? तुम्हारे बुलाने पर बिना कुछ सोचे समझे मैं तुम्हारे पास आ गई, इसलिए तुम मझे पागल मत समझना, मैं कोई गलत फहमी लेकर नहीं आई हूँ, मझे तुम पर भरोसा हुआ इसलिए आ गई, हर लड़के के मन में कोई ना कोई लड़का होता है, जिसे वो और यही सोचती है कि वो उससे कब मिलेगी, दुनिया वाले बोलते हैं कि लड़के को देखते ही लड़का पसंद कर लो, अरे एक बार में ऐसे कोई भी पसंद नहीं आता, इतना हसान नहीं है, फिर भी हम बिना शकल देखे पसंद कर लेते हैं, जो गलत है, क्योंकि दिल के बार में एक यादा सिय क्योंता कि बिलए याद मेरी जितने भी फ्रेंच से उन्सब को वो साधी कि पूलनायीं सकती, तुम्हें आद नहीं है, मैं बताओ, हाह? मेरी एक फ्रेंड की शादी थी जहां मैं वक्त पर पहुँच नहीं पाई इसलिए उसकी शादी के दो दिन के बाद उसके कुम्ब कुलन के घर पर मैं उससे मिलने गई जहां मैंने तुम्हें फर्स टाइम देखा बात तुम्हारे बारे में उस शादी के बारे में मैंने सब को एक एक बात बताई तुम्हें तो मैं ढूनते हुए आने वाली थी लेकिन तुम ही आ गए क्या है कि हर माबापको अपने बच्चों पर शक होता है कि वो कुछ ना कुछ गल्ती कर रहे हैं लेकिन तुम्हारे माबापको तुम पर पूरा भरुसा है कि तुम जो फैसला लेते हो, सही लेते हो. तुम्हारी खुशी सेलिब्रेट करते हैं. कौन क्या सोचेगा इसकी उन्हें परवा नहीं. सोचने दो लोगों को, उन्हें तुम पर कोई शक नहीं. तुमने अपने सबी दोस्तों का हमारे बार में पताया ना, सब को छोके है ना? मैंने सोचाता कि मेरा सपना एक दिन जरूर पूरा होगा, और वो हो गया, तुम मुझे मिल गए. जब देखो तब तुम मुझे खीच कर ले आते हो, फर्स टाइम पकड़ा था, तो काउ में छोड़ दिया, सेकेंड टाइम पकड़ा था, तो स्टेज पर छोड़ दिया, थर्ट टाइम पकड़ा है, अब मैं तुम्हारे साथ रहूंगी. इस पार छोड़ कर कहीं भाग मत जाना, तुमने अब तक मुझे वो नहीं बोला, बोलो ना, I love you, मैंने सुचा था तुम्हारे बोलने के बाद बोलोंगी, तुम्हारा फोन बज़ रहा है, एक मिनिट, फोन आया है, बात कर दिया, बोल डेविड, मैं आच चुका हूँ, पलट के देख, फोन नहीं उठा रहा था, तो सोचा तेरा हाथ काट तू, लेकिन तुने मेरा काम सही किया, इसलिए छोड़ दिया, अब जा, जा के अपनी बेहन को सम्हाल, डेविड, वो लड़की मुझे पर भरोसा करती है, प्लीज, प्लीज, एक ही बात तुझे कितनी बार समझाओ, अगर यहां से ने निकला, तो मंडब में लाशे गिरेगी, चल निकाल, डेविड, प्लीज, डेविड, मैं तुझे बोल रहा हूँ, डेविड, हाँ मन्नू, ए सुन भाई, वहाँ पर कोई लफडा हुआ है क्या, येलो बैलेंस खाने का, ए यहाँ पर डेविड की लोग पापा को, खड़े, तर लग रहा है यार, चाल निकाल, मैं वाई, पाक काकरे मेरी ओझ आरिक, हे भाई, क्या हुआ, नहीं, ठीक हैと思います, साथूआ, प्ट्रूम के लोटता हूँ, चशकित ना मेरे मिननेत्स रेस्टूम में क्या करने वाले हो, आचा, ठीक है जास, शिवा, कुछ नहीं, जा कराओ कराओ आप सब शिवा के फ्रेंद्स हैं क्या? मन्नू मेरी लाइफ में मैंने तुबारा गल्ती कर दी तू ठीक तो है ना? तेरी ऐसी आवास सुनकर मैं परेशान हो रहा हूँ वो जो लड़की थी ना? वो मेरे भरों से पराई थी और उससे मैंने धोका दे दिया क्या बोल रहा है तू? मेरा और डेविड का क्यों लफड़ा हुआ? मैं मदुरा ही क्यों क्या? लड़की को किसले उठाया? और उसे लिकर मैं क्यों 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 बदूरा गया? वो क्यों मुझसे इता प्यार करती है? क्या वो तुसे प्यार करती है? यार ये सब कुछ मेरी ही लाइफ में क्यों हो रहा है? बोलना मुन्नों क्यों हो रहा है ऐसा? मेरी ही लाइफ में ऐसा क्यों हो रहा है? बोलना? ठीक है ठीक है मैं तो सब का भला सोचता हूँ फिर क्यों इचिस हो बं刑े piace है जिसा जाफ ठाप बंगा बंगा करुण भम fryैं का यिर क्यों का यिर्गा बंगा कामेश प्रफिए अधा। ऑपने मुझेत प्रॉब्लेमे हूं यहाँ कैने पॉलिस सेर्न हो तो मुझे पहुंचा दीचिया प्लीज सर्व प्लीज पताये सो मैं मैं सच में बहुत बड़ी मुसीबत में हूँ मेरी मदद कीजिए प्लीज साफ प्लीज मेरी मदद कीजिए सीवा सीवा शुफ५५ शुफ५ शुफ५५ शुफ शुफ५ शुफ५ I M है हैonden... है लिक फिर खए이ह... एक रहह! मांना वामाना इसर elétर! मांना भagnा वामाँ अ काचические कोचो डाल काची अ अ अ चला आजा कौन हो तुम हाथ छोड़ो मेरा मेरा बॉइफरंड यहीं पर है उसने ऐसे तुम्हें देखा ना तो तुम्हारी फिर खेर नहीं तुझे मदरई से लेकर आना और यहां पर छोड़ना इतना ही काम था उसका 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 खतम हमारा शुरू चाल वेट तो कर अभी वो आएगा वो नहीं आएगा टाइम क्या हो रहा है इन दस करेक्ट टाइम बता वो आपी आएगा चाल वे यह क्या कर रही है वे चली से पकड़ते हैं तुम इतने सालों से कहां थी दी-दी मैंने कहां कहां नहीं ढूंड़ा तुम यहां पर कैसे आए मैं यहां पर अपने परसनल काम से आया हूं दी-दी और अचानक तुम्हें देखा तुम यहां कैसे आई दी-दी शिल्वा शिल्वा कैसा है इतने सालों से तुम्हारी यादों में मर रहा है वो अभी भारती के बास भी तुम्हारे बारे में बात कर रहा था मैंने बोला तो वो पूछने लगे तुम्हारी माला दीदी कैसे दिखते थी उसके बारे मैं बता हो ना कौन है भारती बेवज़े कह रहे है आएगा आएगा वो नहीं आने वाला अब आएगा तेरा मंगेतर कर वोला आएगा कर वो नहीं आने घ Geoki कर वो कर दो क्या अरे, सोचा था तुम मर्दों की तरह लडाई करेगा, अपने डिफेंस में लड़की को आगे कर दिया, हाँ, सासूर जी कैसे है, डून्ट वरी बीबी, मुझे तेरे सवालों का जवाब देना है, पर उसे सुनने के लिए तु जिन्दा नहीं रहेगा, आजा! पुम्म ए दारी, हाथ में चाक्यों क्यों रखाए, मेरे गले पर रखनाए, अअः। I love you! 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 झाल झाल खुछ झूँ झाल भूँ झाल झाल समझ में नियाता है भागे यांचे चलो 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 सकते हृौ झाल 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 कन्हों में पुरा जित, जित, भसे, जो Im नहीं बिल्ली है बैदा होते समय दोनों एक जैसे दिखते हैं लेकिन उनके शिकार करने के होनर से पता चलता है कि वो बिल्ली है या शेर आयो ओके बेबी लव यू बेबी भागेंगे क्या चलो चलते हैं हुआ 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 है आओ दीदी नहीं शीवा मुझे अजीब सा लग रहा है आपको शेलवा भाई को देखना है या नहीं देखना है तो चलो अरे रूप जाओ क्या करें पहना रहा हुआ हुआ है तुम लोग क्या देख रहे हो जो दिखाए अब बताता हूं या शीवा ने बुला है तुम तयार करने के लिए शीवा का है प्रवा देखना है तुम पता है तुम पता है गाओवालों नो मुझे कितनी बेरहमी समा रहा है मेरे पिता जी गुजर गया एक बार बोल के जा सकती थी ना मेरे शादी को छोड़कर कहां चला गया था तुम आएक आएगा बोलकर नहीं आया ना उसे भी बात मत कर जा तुम पहन है सौरी सौरी कैसी हो शादी अच्छे से हो गई ना और बेटा शीवा पापा सौरी किस लिए यह क्यों कुछ नहीं पापा ओके है इस काम से गया था अब पूरा हो गया पॉरा हो गया पापा अब यह तुम्हारे पहले का बोज उतर गया ना शेल्वा माला से शादी करेगा अरे बता करेगा यहां पर मंगल सुतर देखा मेरे लिए है क्या तेरे लिए हमारे शादी होगी कि तुम्हारे साथ लड़ाई करने के लिए वह सेट की बेटी लेकर आया है देखना कहीं तुम पर बार ही ना पड़ जाए मा पिता जी जो होते हैं वो हमें इस तुन्या में लेकर आते हैं पर पूरी जिंदेगी साथ नहीं निभाते और फिर यहां पर जो रिष्टे बनते हैं वो भी हमारे साथ जिंदेगी भर नहीं रहते लेकिन तु मेरे साथ आखिर तक रहेगा ना माला दीदी, जो बात मुझे कहनी चाहिए, वो बात आप कह रही है, बिल्कुल रहूँगा, तुम्हारे सारे सवालों का एक ही जवाब है, मैं मेरी माला दीदी से अब भी बहुत प्यार करता हूँ, I love you माला दीदी, रोना नहीं, नहीं रो मत, अब से खुश, बस खुश रहना, क्या करने वाले हूँ, पार क्यों रहा है अच्छे, शीवा, शीवा, मदुराय के बड़े नेता की लड़की को कोई उठा के लेके आया है, वो ट्रग भरके अपने आदमियों को यहां लेकर आया है, जल्दी कर भाई, क्यों रहा है, वो भाई खुश, राँ वो बड़े प्राइब में। हाई पापा को तुने नहीं बताया ना इसलिए वो गुस्से में है अगली बार भाग के जाएगी ना तुम बता के जाना भारती यह तुम्हारे पापा है ना बात्चीत करके खतम करो ना प्लीज टब हमारा प्यार दिखाओ जैसे बाकी लोगों को मारते हो वैसे ही इने भी मारो जाओ यही है जो आपकी बेटी को उठा कर ले गया था जब घर पर कोई नहीं था तब हमारी बेटी को उठा कर ले गया था